Hello friend, this is Sarvesh. आज हम बात करेंगे वैभव ग्लोबल के बारे में और वैभव ग्लोबल में एक अच्छा खासा अपसाइड पोटेंशियल नज़र आ रहा है। अगर हम करंट प्राइस से देखेंगे तो करंट प्राइस जो चल रही है उसकी उस यहाँ से देखें तकरीबन 150% के आसपास इसका अपसाइड पोटेंशियल है। एंड तो 150 का जो परसेंटेज का प्रॉफिट है वो कैसे आएगा, we will discuss everything in this video. And एक Disclaimer है, यह वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से लिया जाए। अगर हम वैभव ग्लोबल की बात करते हैं तो इनका जो बिजनेस है वो डेवलप कंट्रियों में है और ख़ासकर इनकी ज्वेलरी का बिजनेस है, एसेसरीज का है और सारा ऑनलाइन प्रोडक्ट के द्वारा, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के द्वारा सेल किया जा रहा है। यूएस और यूके इनका मेन कस्टमर बेस है वहाँ पे, और जो मैन्युफैक्चरिंग होती है वो इंडिया, चाइना एंड यहाँ से जो छोटी कंट्रियाँ हैं यहाँ से इनका रॉ मटेरियल एंड मैन्युफैक्चरिंग यहाँ हो रही है और वो वहाँ पर बेच रहे हैं। This is the great business की एक इंडिया की कंपनी जो यहाँ से सारा प्रोडक्ट बना के और यूएस और यूके में जो डेवलप कंट्रियाँ हैं जहाँ पे पर कैपिटा इनकम अच्छी खासी है, जहाँ लोगों की स्पेंडिंग पावर ज़्यादा है, वहाँ पर ये सब चीज़ें बिजनेस कर रहे हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इसमें जो प्राइस अगर हम देखें ना तो प्राइस तकरीबन नवंबर 2020 की रेंज में चल रहा है, तो मोर देन 3.5 साल हो चुके हैं, we can say that 3.5 साल हो चुके हैं, बट रिटर्न नहीं दिया स्टॉक ने। तो यहाँ से अच्छा खासा पोटेंशियल नजर आएगा। अगर हम देखें तो स्टॉक के फाइनेंशियल के अलावा बिजनेस के और सेगमेंट देख लें तो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी भी है इनकी 7, और साथ साथ में इनका जो बेस है ना वो पूरा यूके, यूएस, जर्मनी में है। मतलब इंडिया से इनका सिर्फ माल बन रहा है, चाइना में माल बन रहा है और सारा माल इनके खुद के प्लेटफॉर्म के द्वारा सेल किया जा रहा है। तो this is the great business and इसके बारे में मैंने डिटेल में पहले से वीडियो बना रखे हैं, आप चैनल पर जाएंगे तो आपको मिल जाएगा। एक्चुअली मिड कैप और स्मॉल कैप में जो रैली हो चुकी है, जो उन स्टॉकों में हो चुकी है जिनके मुझे बहुत से फंडामेंटल अच्छे नहीं लगे और वो रैली होने के बाद अब वो आप 30% 40% गिरे पड़े हुए हैं, उनका कोई पूछने वाला नहीं है उनको। बट जो बिजनेस सस्टेनेबल है, जो बिजनेस ग्रोथ अच्छी है, जिनके फ्यूचर में बढ़ने की और चांसेस है, क्योंकि जहाँ पे पर कैपिटा इनकम बढ़ेगी, जहाँ स्पेंडिंग पावर बढ़ेगी, उन कंट्रियों में इनका माल ऑटोमेटिक शिफ्ट हो जाएगा। वैभव ग्लोबल एक ऐसा स्टॉक हो सकता है जो मल्टी मल्टी बैगर हो सकता है फ्यूचर में। बट मैं अभी इतनी बात नहीं कर रहा हूँ, अभी मैं सिर्फ यहाँ से 150% के प्रॉफिट कैसे आएगा वो बताने की कोशिश करूंगा आपको। अगर हम इनके क्वार्टरली रिजल्ट में देखें तो क्वार्टरली रिजल्ट दिसंबर 2020 से लेकर दिसंबर 2023 के बीच की जो जर्नी है ना काफ़ी अच्छी है। हाईएस्ट एवर इनकी सेल्स है 725 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 888 करोड़ की सेल्स आई है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 123 से 93 आ गया है। थोड़ा सा ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पिटे हैं, बट जब भी कोई बिजनेस थोड़ा सा सेगमेंट से बदलता है तो इनके ऑपरेटिंग प्रॉफिट बिजनेस की जो मार्जिन है वो थोड़े से पिटते हैं, but over period of time ये कम हो जाते हैं। कैसे कम होते हैं आगे बताऊंगा मैं आपको। एंड अगर हम यहाँ पे देखें तो 47 करोड़ का इनका नेट प्रॉफिट है, कंपनी प्रॉफिट में है। एक तकरीबन 6,500 करोड़ की कंपनी, 7,000 करोड़ की कंपनी जो प्रॉफिट में है, बिजनेस कर रही है और सस्टेनेबल बिजनेस कर रही है, वहाँ पर लोगों को अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी नहीं लगती। जो बिजनेस, जो कंपनियाँ लॉस में है या जिनके बिजनेस को समझ में नहीं आता है, वो कंपनियाँ प्रॉफिट में है, इन the sense of कि वो अपने लो से या इस रैली में जो निकल चुके हैं, डबल ट्रिपल हो चुके हैं और वहाँ पर लोग ऊपर की रेंज में फंस गए हैं, अब क्या करें।
अगर हम यहाँ पे बात करें प्रॉफिट एंड लॉस में, तो यहाँ से समझ में आती है कि बिजनेस कैसे ग्रो करता है। मार्च 2020-22 में इनकी जो सेल्स हुआ करती थी वो सिर्फ 645 करोड़ की सेल्स हुआ करती थी। वहाँ पर कंपनी 69 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट करती थी, लेकिन तब इनके पास ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी थे और जो कुछ इनकम जो अदर इनकम का पार्ट बनता थी तो वो उनके प्लस पॉइंट थे कि अदर इनकम, फिर उन्होंने वो इनकम को अदर इनकम को इन्होंने सेल्स का पार्ट बनाया है। और जो बीच में इनकी जो सेल्स कम हुई, देखिए आप देखिए ये बीच में थोड़ा सा सेल्स इनकी कम हुई, this is the period कि एकदम इतना उछाल नहीं आया 14 से लेकर 17 के बीच में, बट इनके मार्जिन भी साथ साथ में कम हो गए। बट फिर क्या हुआ, एक दौर अच्छा आया इनका, फिर जो 18, 19, 20, 21 में इनके मार्जिन भी अच्छे खासे आए और इनकी सेल्स में भी इजाफा हुआ। वही अभी हो रहा है। अगर हम देखें ना ट्रेलिंग 12 मंथ में हाईएस्ट एवर सेल्स दिख रही है, मुझे डाउट नहीं है 3000 करोड़ के आसपास सेल्स इनकी क्रॉस होगी जो मार्च का क्वार्टर आएगा। और इनके जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 2-3 साल में ओवरबीट हो जाते हैं। अगर आप यहाँ पे देखेंगे ना तो ये 3 साल ऐसे थे जहाँ पे मार्जिन कम थे, उसके बाद 2019 में इन्होंने रिकवर किया, 20 में रिकवर किया और 21 में रिकवर किया। अभी फिर वही हो गया कि 3 साल मुझे ऐसा लग रहा है, चाहे वो आप 22, 23, 24 मान लो, तो यहाँ से रिकवर होता हुआ नजर आएगा आपको और फिर आपको बैलेंस शीट में दिखेगा। तब तक ये स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे पहुंचेगा, तब वहाँ पे बाइंग अपॉर्चुनिटी उतनी नहीं बने क्योंकि तब कॉस्टली लगेगा। एंड अगर हम देखें तो यहाँ पे ट्रेलिंग 12 मंथ के हिसाब से 129 करोड़ का नेट प्रॉफिट आता हुआ दिख रहा है, which is not looking highest ever. But जहाँ पर सेल्स अच्छी हाईएस्ट एवर है, but net profit due to margin की वजह से है, पर मार्जिन 1-2 क्वार्टर में या 1-2 साल में सब बीट आउट हो जाते हैं, जिसमें 3 साल तो मुझे लगता है निकल चुके हैं। तो आने वाला समय जो है ना वो काफ़ी अच्छा नजर आ रहा है यहाँ से। और स्टॉक की CAGR देखें ना तो 3 साल में कोई रिटर्न नहीं मिला है, 10 ईयर्स में बहुत अच्छा CAGR है इस स्टॉक का। तो 3 साल में जो लेके बैठे हैं ना उनको कुछ भी रिटर्न नहीं मिला है, बल्कि वो लॉस में ही है। अगर हम बैलेंस शीट देखें तो कंपनी की इक्विटी यहाँ पे 33 करोड़ की है, रिजर्व उनके पास 1190 करोड़ का रिजर्व है, कंपनी के पास 185 करोड़ का लोन भी है, साथ साथ में फिक्स असेट इंप्रूव की है इन्होंने। अगर हम देखें ना तो मार्च 21, अगर इनकी जो पिटाई हुई है ना मार्जिन में, वो मार्च 21 के बाद ही हुई है। मार्च 22 में इनकी मार्जिन कम हो गए हैं। मार्जिन कम होने के 2-3 रीजन हैं। जब इन्होंने एक्सपेंशन किया, अपना एक्सपेंशन कैसे किया वो आपको यहाँ पे दिख रहा है कि फिक्स असेट सिर्फ 163 करोड़ की थी, जो वो 467 करोड़ की फिक्स असेट हो गई है। तो कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जो बिजनेस के ही इनकम से काउंट होते हैं, जैसे एम्प्लॉय का एक्सपेंस और भी कई सारे एक्सपेंसेस होते हैं, या फिर बिजली का बिल दे दो या कुछ भी जो छोटे छोटे एक्सपेंस जो फिक्स असेट का पार्ट नहीं होते हैं तो वो वहाँ से जाते हैं, इसलिए वो मार्जिन थोड़े से कम हो गए। और वही दौर यहाँ पे भी था, जब इनकी यहाँ पर सेल्स कम हुई तो मार्जिन कम हो गए, फिर इनकी ऑटोमेटिक फिक्स असेट यहाँ पे फिक्स असेट कम था, फिर यहाँ पे फिक्स असेट बढ़ा तो इनके मार्जिन भी बढ़ गए। तो उसी तरह मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे जो फिक्स असेट बढ़ा है वो आने वाले समय में यहाँ से एक अच्छी खासी टर्न अराउंड स्टोरी दे सकता है। कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस में भी 4 करोड़ के आसपास दिख रहा है और इनके पास असेट में देखें तो 114 करोड़ इनके पास तो कैश में पड़ा है। जिस कंपनी के पास 114 करोड़ कैश में पड़ा है, 185 करोड़ का लोन है, तो जीरो डेट कंपनी कह सकते हैं हम।
क्योंकि ये ऐसे ही कहेंगे और कैसे और कोई नज़र तो नहीं आएगा। सो I hope आपको ये पॉइंट समझ में आएगा। और शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो काफ़ी अच्छा है। प्रमोटर 56.7% लेके बैठे हैं, FI यहाँ पे 22% लेके, DI यहाँ पे 5%, FI DI की चलता रहता है सम टाइम सेगमेंट। बट अगर अच्छी खासी होल्डिंग देखें ना तो यहाँ पर पब्लिक के पास सिर्फ 15% दिख रही है, जिसमें से 2% विजय केडिया जी की है और 1% के आसपास आशीष जी की है। तो अगर 3% ये निकाल दें तो तकरीबन 12% या 10% के आसपास सिर्फ पब्लिक के पास है, बाकी स्ट्रॉन्ग हैंड्स के पास है। तो एक सिर्फ 7,000 करोड़ के आसपास की कंपनी जिसमें 150% का यहाँ से अपसाइड पोटेंशियल लग रहा है, काफ़ी कुछ अच्छा लग रहा है। अगर हम यहाँ पे चार्ट में देखें तो चार्ट में भी मुझे ये जो 400 रुपये का लेवल जो है ना, 400 रुपये अभी 415 रुपये के आसपास चल रहा है, उसको ब्रेक करता हुआ नहीं नजर आएगा इस करंट प्राइस से, because already corrected stock है और थोड़ा सा और अभी मिड कैप की पिटाई के चक्कर में ये भी लोग थोड़ा सा डाउन हो गया है। बट मुझे इसमें कोई भी डाउट नहीं है कि ये यहाँ से अपसाइड नहीं जाएगा। हाँ, धीरे धीरे जाएगा। अगर हम इसका कम से कम 2 से 3 टारगेट के लिए इसमें काम किया सकता है। First target will be at this one and we can see that है 525 के आसपास का जो पहले मारा था इसने, वहां से डाउन हुआ है। And second target will be this one and क्योंकि जब यहाँ से रैली अगर 525 से जाएगा ना तो वो सीधे 800 रुपये के आसपास पहुंचेगा। एंड मैं आपको डिटेल में बता रहा हूँ कि 750 800 के बीच में सेकंड टारगेट रहेगा और जब ऑल टाइम हाई इसका नेक्स्ट टारगेट रहेगा। तो यहाँ से 3 टारगेट के लिए काम कर सकते हैं। और टोटल अगर हम देखें ना तो तकरीबन 2 साल के अंदर मुझे ऐसा लग रहा है कि ये 150% दे जाना चाहिए और 150% अगर 2 साल मिल रहा है which is very good without risk and कहो पहले भी आ जाए। सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। One more request is that here कि प्लीज़ अपने एक एक फ्रेंड को या फिर जो भी इस मार्केट के लेके रिलेटिव काफ़ी कुछ अवेयर हैं या फिर कुछ चाहते हैं तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कराएं, सो that थोड़ा मोटिवेशन भी मेरा ही बढ़े एंड सब संभव हो जाएगा, मन नहीं घबराएगा। क्यों? क्योंकि हम पढ़ेंगे लिखेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। तब तक अपना और अपने पोर्टफोलियो का ध्यान रखिए। Bye bye.